हेलो, मैं Arun Panwar. आज हम देखने वाले हैं Mahindra Thar का सबसे बेस वेरिएंट जो कि है AX। इसमें चार वेरिएंट आते हैं, AX standard, AX, AX optional और एल एक्स। एल एक्स हम देख चुके हैं जो बिल्कुल टॉप मॉडल है, जो कि एक ऑफ रोड के साथ साथ एक लाइफस्टाइल व्हीकल की तरह भी आप यूज़ कर सकें, उस तरीके से उसको बनाया गया है। लेकिन आज जो हम वेरिएंट देखेंगे ये एक ऐसा वेरिएंट है जिसको केवल जो बंदा ऑफ रोड करना चाहेगा या फिर जिसको अपनी कार मॉडिफाई करनी होगी वो इस कार को लेगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ आता नहीं है फीचर्स के मामले में। ये कार थोड़ी सी लैक खाती है। प्लस मेरे ओपिनियन में ये कार मेरे को ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगती है, उसके हम आगे चल के बात करेंगे। यहाँ पे आपको रेट्रो लुक्स के हेडलैम्प्स मिल जाते हैं जो कि हेलोजन है। अगर आप लेफ्ट में आते हैं तो यहाँ पे इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। अगर आप टॉप वेरिएंट एल एक्स देखते हैं तो उसमें आते हैं डी आर एल्स, लेकिन इसमें डी आर एल्स नहीं है। ग्रिल वही सेम है, महिंद्रा का लोगो आपको मिल जाता है। प्लस अगर आप बेस वेरिएंट Mahindra Thar को एक टॉप मॉडल वाली लुक देना चाहते हैं तो महिंद्रा इसके साथ बॉडी किट्स एसेसरीज ऑफर करती है, वो आप इसको लगवा सकते हैं। बम्पर वगैरह में वो देखने में काफ़ी सही लगते हैं। हालांकि बेस वेरिएंट में आपको कोई भी फॉग लैम्प नहीं मिलते, लेकिन उसके लिए जगह है, आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। अभी जो इसका बेस वेरिएंट AX स्टैंडर्ड है वो केवल पेट्रोल में आता है। अगर आपको डीजल में चाहिए तो इसके लिए आपको AX पे जाना पड़ेगा। या फेंडर पे आपको मिलता है इंडिकेटर। अगर हम टायर साइज की बात करते हैं तो इसमें आते हैं सिक्सटी इंचेस के टायर, स्टील रिम के साथ ही आएगा। टॉप वेरिएंट की तरह इसमें अलॉय व्हील का ऑप्शन नहीं है। इन टायर्स की वजह से जो आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा वो दो सौ उन्नीस एम एम का है। वहीं अगर आप टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो उसमें आपको दो सौ छब्बीस एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। थार की यहाँ पे आपको वही बैजिंग मिलेगी जो आप काफ़ी टाइम से महिंद्रा की थार पे देखते आ रहे हैं। अभी ये वाला पर्टिकुलर वेरिएंट Mahindra Thar का सबसे ज़्यादा बिकेगा जो कि AX है डीजल में, क्योंकि लोग अपने हिसाब से इसको मॉडिफाई करवाएंगे। अलॉय व्हील देखना आप कितने ज़बरदस्त अलॉय व्हील, इसमें कोई बीस इंची के लगवाएगा, कोई बाईस इंची का, मतलब बहुत तगड़ी बना देंगे लोग इसको। इसमें जो ये नीचे की तरफ चढ़ने के लिए फुट स्टेप सा मिलता है, थोड़ा सा आपको वेल्डिंग वगैरह साफ नजर आते हैं, जिससे पता लगता है कि यार ये थोड़ा सा बाहर से काम करा रखा है। हालांकि होके तो ये प्लांट से आएगा, लेकिन थोड़ी सी उस हिसाब की इसमें फिनिशिंग नहीं है। फोर बाय फोर की आपको बैजिंग मिल जाती है। पीछे की तरफ अगर आप देखते हैं तो इसमें soft-top आता है, तो वो चीज़ यहाँ पे आपको दिखती भी है। पीछे की तरफ आपको स्टपनी टायर मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलते हैं एलईडी टेल लैंप्स, इंडिकेटर और बैकलाइट के साथ थार की यहाँ पे बैजिंग भी है। वही एसेसरी वाली किट में आपको इसके अराउंड क्रोम भी मिल जाएगा। बाकी ये वही चीज़ है जो हम पुराने ज़माने की थार में देखा करते थे, इसको हम ऐसे बंद करके चेन लगा सकते हैं। हालांकि इसके अंदर भी हम चलेंगे। और ये मेरे को ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी क्यों लगता है, क्योंकि आप इसमें सिक्स बंदे बिठा सकते हैं। 6 सीटर एक गाड़ी है। अगर आप टॉप ब्रांड में जाते हैं तो उसमें आपको केवल चार बंदे बिठाने का ऑप्शन है, और उसमें एंट्री या एग्जिट करना भी बहुत डिफिकल्ट है। इसमें आप यहीं से इसको अनलॉक करके अंदर की तरफ जा सकते हैं। अभी देखो छः बंदे तो महिंद्रा बुला रहा है कि इसमें चार बंदे पीछे की तरफ बैठ सकते हैं। अगर आप पतले पतले दुबले दुबले से बंदे ना, अगर गांव में थार आ जाती है तो गांव में इसमें आठ बंदे भी इजीली बैठ सकते हैं। प्लस इसको थोड़ा सा लगाना थोड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि यहाँ पे कोई ग्रैब हैंडल नहीं है इसको पकड़ के हम इसको बंद कर सकें। यहाँ पे आपको ऊपर ये ऑफ रोड व्हीकल है तो उसको पकड़ने के लिए यहाँ पे बद्दियाँ भी मिल जाती हैं। यहाँ पे आपको अपना बंद करना है, धूल आ रही है तो आप इस तरीके से इसको ढक सकते हैं। बाकी आमने सामने अगर बंदे बैठते हैं ना तो उनके पैर जरूर लगेंगे आपस में। यहाँ पे आप इस तरीके से पकड़ लो, अगर आपको लग रहा है कि मेरा ड्राइवर ऐसा ही है, आपको डर लगता है उसके साथ, तो आप इनको पकड़ सकते हैं। ये आपको soft-top मिलती है।
भाई लॉन्ग रूट का कितनी बढ़िया है ये गाड़ी।
इसका जो इंटीरियर काफ़ी हद तक टॉप वेरिएंट जैसा ही लगता है। इसमें आपको दोनों पावर विंडो वगैरह सारा कुछ मिल जाता है। एसी वेंट्स आप देखेंगे उसी तरीके की पियानो ब्लैक फिनिश में आपको मिलते हैं। यहाँ पे आपको फैब्रिक की सीट्स मिल जाएंगी। महिंद्रा के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको साइड फेसिंग सीट्स पे चार बंदे बैठ सकते हैं और ये पीछे का हिस्सा अपना पूरा ट्रांसपेरेंट रहेगा और इसको आप इस तरीके से चैन से बंद कर सकते हैं। चैन वाला सिस्टम है, कल को चैन फेल हो जाती है तो वो देखने वाली बात रहेगी, वो सर्विस सेंटर वाले इसको ठीक करते हैं या बाहर से आपको डलवानी पड़ेगी। बाकी अगर आप रूरल एरियाज में रहते हैं, बोलेरो वगैरह प्लान कर रहे हैं तो ये भी आप एक बार जरूर ट्राई कर सकते हैं। ये कार भी बहुत सही है। आपको कहीं लंबे टूर पे जाना हो फैमिली के साथ, छः सीटर तो वैसे कह रहे हैं यार, गांव में आप रहते हैं तो अपना आठ दस बंदे इसमें आराम से आ सकते हैं। बोलेरो में हम अक्सर देखते हैं अगर बारात वगैरह में लोग जाते हैं तो दस दस बारह बारह बंदे उसमें आराम से आ जाते हैं। ये तो फिर भी थार ही है, आप दुनिया भर की कस्टमाइजेशन इसमें भी कर सकते हैं। और सबसे फेवरेट पार्ट जो इस कार में लगता है कि जो आपके एंट्री एग्जिट है ना वो बहुत सिंपल है। टॉप वेरिएंट में बहुत मेहनत करनी पड़ती है अंदर बाहर जाने के लिए, लेकिन इसमें बहुत आराम से अपना स्पेशल एक डोर है उसको खोला और आप अंदर बाहर आ सकते हैं। अगर आप केवल दो बंदे अपनी ट्रिप पे निकले हैं और यहाँ पे आप पीछे पूरा सामान ठूसना चाहते हैं तो आप इनको फोल्ड भी कर सकते हैं। आप इसको ऊपर की तरफ फोल्ड करके यहाँ पे इससे लटका भी सकते हैं, जिससे आपके पास काफी बड़ा बूट स्पेस बन जाता है। आप अपना बहुत सारा सामान इसमें कैरी कर सकते हैं। बाकी अभी आपको प्रैक्टिस चाहिए इसको करने के लिए, अपने पे नहीं हो पाएगी क्योंकि फर्स्ट टाइम अगर आप कार को देखते हैं तो थोड़ी सी डिफिकल्टी होती है। बाकी बेस वेरिएंट से ही आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं और आप जो अपना पिछला वाला डोर है उसको चाबी से लॉक भी कर सकते हैं। और अगर आप बेस वेरिएंट देख रहे हैं Mahindra Thar का AX या AX स्टैंडर्ड, तो उसमें केवल आपको दो कलर ऑप्शंस मिलते हैं, एक रेड और एक ब्लैक। अगर आप बाकी कलर्स के शौकीन हैं तो उसके लिए आपको टॉप वेरिएंट पे ही जाना पड़ेगा। ऐसा कुछ दिखता है इसका ड्राइवर साइड डोर, जहाँ पे पावर विंडो वगैरह नहीं है, ना ही कोई स्पीकर है। बोतल होल्डर आपको जरूर मिल जाता है। थार की बैजिंग यहाँ पे भी है। अभी ये थोड़ा सा टॉप मॉडल जैसा ही रिजेंबल होता है, इसमें ज़्यादा कोई फर्क नहीं है। बाकी बेस वेरिएंट से ये चीज़ चढ़ने के लिए महिंद्रा दे रही है, वो अच्छी बात है क्योंकि उतनी ऊंची गाड़ी है, आपको चढ़ने के लिए चीज़ चाहिए भी। और ये चीज़ एज ऑलवेज आपको महिंद्रा की थार में मिलेगी ही। ड्राइवर सीट इसमें आप हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। थार के बेस वेरिएंट से आपको विनाइल की सीट मिलती है, केवल एल एक्स जो टॉप वेरिएंट है उसमें फैब्रिक की सीट्स आएंगी। यहाँ पे आपको टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है चारों ही वेरिएंट्स में, और लंबर सपोर्ट का ऑप्शन भी केवल आपको एल एक्स टॉप वेरिएंट में मिलता है। स्टीयरिंग कंट्रोल और क्रूज कंट्रोल भी केवल टॉप वेरिएंट का हिस्सा है। बाकी इस वाले वेरिएंट में अपने हाइट के अकॉर्डिंग आप इस सीट को एडजस्ट नहीं कर सकते हैं, उसके लिए आपको टॉप वेरिएंट पे ही जाना पड़ेगा। मेरे ख्याल से जरूरत तो नहीं होनी चाहिए, पहले से इतनी ऊंची कार आपको सब कुछ प्रॉपर नजर आता है। ये आपको मिल जाते हैं अपने हेडलैम्प्स के कंट्रोल, इसमें ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स नहीं है। यहाँ पे आपको सारे एम आई डी कंट्रोल्स मिल जाते हैं। हेडलैम्प लेवलर भी आपको यहीं मिलेगा। एसी वेंट्स का डिजाइन भी आपको टॉप वेरिएंट जैसा ही दिखता है। ये ऐसी कुछ इसमें एम आई डी है। 180 तक की स्पीड इसमें टॉप स्पीड दिखा रखी है, तो हाई स्पीड पे ज़्यादा ये जाएगी नहीं कार। बाकी स्टीरियो वगैरह आपको इसमें मिसिंग लगेगा। टॉप ब्रांड में इसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वो वाला सिस्टम दिया जाता है, लेकिन इसमें वो सब features मिसिंग है क्योंकि ये पर्टिकुलर वेरिएंट एक ऑफ रोड के हिसाब से ज़्यादा बनाया गया है, लाइफस्टाइल के हिसाब से लोग इसको कम ही देखेंगे। लेकिन जो बंदा अपने हिसाब से कस्टमाइजेशन चाहता है अपनी थार में तो वो इसी वेरिएंट के लिए जाना चाहेगा। यहाँ पे आपको इसके सीरियल नंबर वगैरह सारा कुछ मिल जाता है। महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड की यहाँ पे बैजिंग भी मिलेगी। यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता है, जिसको जो आपका को पैसेंजर रहेगा जब आप ऑफ रोडिंग कर रहे होंगे तो वो इसको पकड़ सकता है अगर उसको डर लगता है, क्योंकि एक फोर बाय फोर व्हीकल है तो आप काफी स्टंट इससे ट्राई करना चाहेंगे। यहाँ पे आपको हजार लाइट्स ऑन ऑफ करने का बटन मिल जाता है।
नीचे एक तरफ थार के एक्स ब्रांड में आपको मिलते हैं एसी के कंट्रोल। यहाँ पे मैनुअल एसी ही मिलता है। One touch lane change indicator भी आपको इस वाले वेरिएंट में मिल जाता है। यहाँ से आप अपना मोड वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से एसी या एसी इको जैसे आपको कंट्रोल मिल जाते हैं। यहाँ पे 12 वोल्ट का एक चार्जिंग सॉकेट है। उसी के बगल में आपको पता चलता है कि कार में कौन से अलर्ट्स एक्टिव हैं, सीट बेल्ट या फिर पैसेंजर एयरबैग का। यहाँ पे आप फोन रख सकते हैं। छह गियर इसमें आते हैं। ये हम डीजल वेरिएंट देख रहे हैं। उसी के बगल में आपको मिल जाता है ट्रांसफर केस को मैनुअल शिफ्ट करने का ऑप्शन। महिंद्रा थार के एक्स वेरिएंट में आपको फ्रंट पावर विंडोज मिल जाती हैं। दो कप होल्डर्स यहाँ पे मिलते हैं। वहीं पे कार में मैनुअल हैंड ब्रेक है। सनवाइजर पे ड्राइवर साइड आपको कोई भी मिरर नहीं दिया जाता है और ये आपको मैनुअल डे नाइट IRV मिल जाता है। लो केबल ग्लव बॉक्स है इसमें, जो कि काफ़ी कम स्टोरेज के साथ आता है।
इतना बड़ा
या साइड में स्पीकर की जगह भी है, स्पीकर नहीं है, स्पीकर आप आफ्टर मार्केट इसमें लगवा सकते हैं।
कहाँ खड़ा है?
और ये soft-top मिलता है आपको, convertible आपको ऑप्शन नहीं मिलता है बेस वेरिएंट में।
जब स्पीकर भी ना यू कुछ ना आएगा।
ये पूरी की पूरी छत आपको soft-top ही मिलेगी।
ये तो ऑब्वियस सी बात है भाई सब
सेफ्टी के लिए इस कार में आपको ABS, EBD, dual airbags, seat belt reminder, ISOFIX child seats, panic braking signal, vehicle over speed warning, passenger airbag deactivation switch और स्नो चेन प्रोविजन टायर्स जैसे features मिलते हैं। बात करें इस वाले वेरिएंट के इंजन ऑप्शंस के बारे में तो यहाँ से हम इसका बोनट खोलेंगे। बोनट खोलने के बाद ये क्लिप्स अपने को हटानी पड़ेंगी। क्लिप्स को हटाने के बाद जैसे हम इसको ऊपर की तरफ उठाते हैं तो यहाँ पे अपने को दिखता है mHAWK इक्कीस सौ चौरासी सीसी का इंजन, जो कि पावर निकालता है वन थर्टी bhp की, थ्री हंड्रेड एन एम का इसमें आपको टॉर्क मिलता है। यही मॉडल एक पेट्रोल इंजन के साथ भी अवेलेबल है, जो आपको उन्नीस सौ सत्तानवे सीसी का इंजन मिलता है। उसमें आपको मिलती है डेढ़ सौ bhp की पावर, तीन सौ एन एम का उसमें टॉर्क आएगा। माइलेज की अगर बात करते हैं तो 10 से 13 की माइलेज आप डीजल इंजन ऑटोमेटिक के साथ इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर आप पेट्रोल लेंगे तो उसमें आपको और कम माइलेज मिलेगी, क्योंकि साथ में आपको इतने बड़े इंजन का मजा भी मिल रहा है, प्लस टॉर्क डीजल के इक्वल ही महिंद्रा ने कर रखा है, पेट्रोल लें या डीजल लें। बाकी केवल टॉप वेरिएंट ऐसा है जिसमें आपको ऑटोमेटिक का ऑप्शन मिलता है डीजल में। बाकी जो नीचे वाले तीन वेरिएंट हैं उनमें किसी में ऑटोमेटिक का ऑप्शन नहीं है। ऑटोमेटिक में सिक्स स्पीड टॉर्क कन्वर्टर इसमें आता है। 57 लीटर्स की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। अगर आप डीजल वेरिएंट लेंगे तो 20 लीटर्स का डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड टैंक भी आपको डालना पड़ता है हर सर्विसिंग पे। रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलती हैं, फ्रंट में डिस्क ब्रेक आएंगी। और चौबीस सौ पचास एम एम का टोटल इस कार का व्हील बेस है। लेंथ की अगर हम बात करते हैं तो सब फोर मीटर के अंडर आती है कार। Three nine eight five M M इसकी टोटल लेंथ है। और एक मजे की बात यह है, इसका जो हार्ड टॉप है उसकी हाइट कम है, उसकी हाइट अठारह सौ चवालीस। अगर आप soft-top वाले बेस वेरिएंट लेते हैं तो उसकी हाइट आपको ज़्यादा मिलती है, जो कि उन्नीस सौ बीस एम एम। तो अगर आप side by side top variant और बेस वेरिएंट को खड़ा करते हैं तो आपको बेस वेरिएंट ऊंचा दिखेगा, बावजूद उसके कि इसके टायर सोलह इंची के हैं। पेट्रोल इंजन अगर आप लेंगे तो यहाँ पे mHAWK की बैजिंग की जगह आपको एम स्टैलियन की बैजिंग मिलती है। खैर अब बात करते हैं इसकी मेन प्राइसिंग के बारे में। तो ये हम ऑन रोड प्राइस इसका देख रहे हैं। आप जोन से भी वेरिएंट में इंटरेस्टेड हो आप इसको पॉज करके हाई क्वालिटी करके अपना स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप देख सकते हैं। ये फरीदाबाद सिटी में आपको ऑन रोड प्राइसेस दिखा रहा हूँ, जहाँ पे AX वेरिएंट जो हमने आज देखा है डीजल में, उसकी कीमत तेरह लाख तैंतालीस हज़ार रुपये है। अगर आप इसको पेट्रोल में लेना चाहते हैं बिल्कुल बेस की, तो ये स्टार्ट होता है ऑन रोड बारह लाख पाँच हज़ार रुपये से। अभी इसमें फालतू की बहुत सारी चीज़ें जोड़ रखी हैं डीलर ने, जो कि आप आसानी से हटवा सकते हैं। उसके बाद ये कार आपको सही कीमत में पड़ जानी चाहिए। तो आपको कैसा लगा Mahindra Thar का बेसमेंट, आप कमेंट्स में जरूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.